दोस्तों आज की स्टोरी है नवाप साहिल की जो कि शोशल मीडिया पर पहुचते जिसे फैमस हो रहे हैं इनकी फैमस होने की असली वज़ा रही है इनका जैंडर लोग कनफ्यूस हो जाते हैं कि ये मेल हैं या फिर फीमेल सो दोस्तों हम आपको बता दें ना ही नवाप साहिल मेल हैं और ना फिमेल ये एक ट्रांसजेंडर हैं जिनको हम सभी किनर की नेम से भी जानते पहचानते हैं दोस्तों आप सभी सोच रहे होंगे ये किनर होते हुए इन्होंने एक किनर से शादी क्यों की क्या नवाब साहिल सच में एक किनर हैं? क्या इन्होंने सच में एक किनर जी शादी किया है? इस वीडियो में हम आपको इन सब सवालों के जवाब देंगे और साथी जानेंगे इनकी जिन्दगी की संगरुषबरी कहानी तो वीडियो को एंट तक जरूर देखें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें तो चलिका इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट दोस्तो नवाब साहिल का जन्म आगरा में हुआ था ये करंट टाइम मुंबई में रहते हैं इनकी फैमिली में इनके माँ भाई और बेहने हैं इनके भाई बेहनों के शादी हो चुकी है नवाब साहिल बच्पन से ही नाच गाने के काफी शोकी जहें है इनको दोलक बगेरा बजाना भी काफी पशन था ये आगरा में नाच गाना किया करते थे और ढोलक बगेरा भी बजाया करते थे और ये फिर कुछ समय बाद अपनी मा के साथ रहने लगे और इन्होंने वहीं से पढ़ाई लिखाई करना स्टार्ट कर दिया और उन्होंने पड़ाई लिखाई के साथ साथ बैक आडिशन में भी काम करना स्टार्ट कर दिया जिसमें ये तालियां बजा बजा करकर नाच गाना किया करते थे लेकिन नबाब साहिल जो काम किया करते थे उससे इनकी फैमली बिलकुल भी खुछ नहीं थी इनकी फैमली चाहती थी कि ये अच्छी जोब करें इनके फैमली के फोर्स करने पर नबाब साहिल मोगाईल स्टोर में जोब करने लगे इन्होंने वहाँ लगवक 6 महीने ही जोब की साहिल टिक टॉक पर भी वीडियोज बनाया करते थे जिसमें ये दूसरी बेगम का रॉल किया करते थे इनके इसकिरदार को टिक टॉक पर काफी पशंद किया गया नबाब साहिल इंस्टाग्राम एंड यूटूब पर भी वीडियोज बनाते है इनकी इंस्टाग्राम आईडे नबाब साहिल के नेम से है जिस पर इनके 214 के फॉलोवर्स है ये यूटूब पर व्लॉग वीडियो बनाते हैं इनकी व्लॉग वीडियो काफी पसंद की जाती है चलिए अब जान लेते हैं नबाब साहिल और रितू वाबगी के रिस्ते के बारे में शाहिल और रितू ने शादी कर लिया है लेकिन ये पूरा सच नहीं है इन्होंने ब्लॉग वीडियो एक चलेंज के उपर बनाई थी इनको चलेंज किया गया था कि 24 घंडे में 100 के व्यूली के आएं लेकिन इन्होंने वो चलेंज एक्सेप्ट तो कोई लिया पर इनको समझ नहीं आ रहा था कि ऐसाथ क्या अपलोड करूं जिसने मेरी वीडियो वाइरल हो जाए फिर इन्होंने बहुत सो समझ कर रितू की साथ एक साधी का वीडियो बनाया और जो वो वीडियो अपलोड किया गया तो इनके वीडियो वाइरल भी हुई जी हां गाइस ये सच है इन्होंने शादी नहीं किये इन्होंने बस वो चैलेंज के उपर शादी वाली वीडियो बनाई थी रितू और शाहिल एक अच्छे फ्रेंड है और उसके अलावा कुछ नहीं बात करें शाहिल की होवीज के बारे में तो इन्हें वीडियो बनाना और डांस करना काफी पशंद है इसी के साथ हम अपने वीडियो को एंड करते हैं अगर आपको नवाप साहिल की वीडियो पशंद आई हो तो मैं कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बता सकते हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाबा और टेक्या